prakritik sansadhan, नेचुरल रिसोर्सेस। प्राकृतिक का मतलब होता है जिसको किसी ने नहीं बनाया, ठीक है, और संसाधन का मतलब होता है पृथ्वी पर उपस्थित वे सभी वस्तुएं जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। प्राकृतिक संसाधन को परिभाषित इस तरह कर सकते हैं, पृथ्वी पर उपस्थित वे सभी वस्तुएं जो प्रकृति द्वारा विद्यमान हो और हमारी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, प्राकृतिक संसाधन कहलाता है। जैसे में जमीन, हवा, पानी, वन, सूर्य का प्रकाश, खनिज में कोयला, पेट्रोल, डीजल, स्नेहक तेल, पैराफिन मोम आदि। प्राकृतिक संसाधन को इस तरह भी परिभाषित कर सकते हैं, पृथ्वी पर सभी जीवित प्राणियों का जीवन बनाए रखने के लिए सभी सुविधा प्रदान करती है, प्राकृतिक संसाधन कहलाती है। जीवन को कायम रखने के लिए जमीन, हवा, पानी, वन, सूर्य का प्रकाश ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जीवन को कायम, यहाँ कम लिखा चुका है, आप ध्यान दीजिएगा। प्राकृतिक संसाधन को दो वर्गों में बांटा गया है। पहला, समाप्त न होने वाला प्राकृतिक संसाधन और समाप्त होने वाला प्राकृतिक संसाधन। तो चलिए समझते हैं। समाप्त न होने वाला प्राकृतिक संसाधन, पहला सूर्य का प्रकाश, वायु। समाप्त होने वाला प्राकृतिक संसाधन वन, वन्य जीव, खनिज, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस आदि। कोयला, कोयला कैसे बनता है? बहुत सारे वन, बहुत सारे पेड़ धरती के अंदर कई सालों तक दबे रहने से कोयला में बदल जाते हैं। पेड़ से धीरे धीरे कोयला में बदलने की प्रक्रिया को कार्बनीकरण कहते हैं, ठीक है। उद्योग में कोयले के प्रक्रम द्वारा कुछ उपयोगी उत्पाद निकलते हैं, जैसे कोक, कोलतार, कोयला गैस आदि। अब समझते हैं पेट्रोलियम। पेट्रोलियम का निर्माण समुद्र में रहने वाले जीवों के मरने से हुआ है। मिट्टी के अंदर लाखों वर्षों तक वायु न मिलने पर उच्च ताप और उच्च दाब के कारण मृत जीव जो है पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस में बदल जाते हैं। पेट्रोलियम जो है वो तेलीय द्रव है, इसका गंध अप्रिय होता है, अच्छा नहीं होता है। पेट्रोलियम में पेट्रोलियम गैस, पेट्रोल, डीजल, स्नेहक तेल, पैराफिन मोम, बिटुमेन आदि का मिश्रण होता है। यानी पेट्रोलियम जब धरती से निकलता है बाहर तो उसमें पेट्रोलियम गैस, पेट्रोल, डीजल, स्नेहक तेल, पैराफिन मोम, बिटुमेन आदि का ये मिश्रण होता है, सब मिले हुए होते हैं। और इस मिश्रण में से सबको अलग अलग करने की प्रक्रम परिष्करण कहलाता है। पेट्रोलियम के संघटक और इनका उपयोग। पेट्रोलियम गैस यानी एलपीजी का उपयोग घर और उद्योगों में ईंधन के रूप में किया जाता है। पेट्रोल मोटर इंजन, वैमानिक ईंधन, शुष्क के धुलाई के लिए विलायक के रूप में किया जाता है। मिट्टी का तेल स्टोव, लैंप और जेट वायुयान के लिए ईंधन के रूप में किया जाता है। डीजल भारी मोटर वाहनों और विद्युत जनित्रों के लिए ईंधन के रूप में किया जाता है। स्नेहक तेल यह स्नेहन के रूप में किया जाता है। पैराफिन मोम मरहम, मोमबत्ती, वैसलीन आदि में इसका उपयोग किया जाता है। बिटुमेन, पेंट एवं सड़क निर्माण में इसका उपयोग किया जाता है। मुझे आशा है कि जो कुछ भी बताया हूँ आसानी से समझ आ गई होगी। तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नए दिन नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।